Welcome you all. So this is the third lecture of ring theory और इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं prime ideal के बारे में। तो आप फर्स्ट टू पार्ट ज़रूर देखिएगा, वो आप देखोगे तो आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, of course no doubt. So prime ideal से हम स्टार्ट कर रहे हैं। लास्ट लेक्चर में हमने आइडियल्स के बारे में पढ़ा था और मैंने कुछ प्रॉपर्टीज़ आप लोगों को बताई थी उसके बारे में। तो यहाँ पर अब हम देखेंगे कि prime ideal क्या होता है। तो आप मान लीजिए लेट आर कोई रिंग है, ठीक है, let R be a ring and एक हम आइडियल लेकर चल रहे हैं आई, ओके, क्योंकि हम prime ideal ले रहे हैं तो मैं यहाँ पे इसको पी से डिनोट कर देती हूँ कि पी हमारा कोई prime ideal है। तो पहली कंडीशन तो ये होगी कि ये पी जो है वो आर के बराबर नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो कंडीशन क्या है prime ideal की कि हम ए और बी लेकर चलेंगे आर से, जो हमारा रिंग है, और जब भी when ever, ये इंपॉर्टेंट है वर्ड when ever, जब ए बी हमारा पी में बिलोंग कर जाए, मतलब इस जिसे हम prime ideal कहने वाले हैं उसमें बिलोंग कर जाए, तो क्या होगा केस, इधर या तो ए बिलोंग करे पी से, और अगर ए नहीं बिलोंग करता तो बी बिलोंग करे पी से। अगर ऐसा होता है तब हम ये कहेंगे कि जो ये पी है वो prime ideal है, और अगर पी जो है prime ideal है तो इस केस में जब ए बी पी में बिलोंग करेगा तो दोनों में से कोई एक ही पी में जाएगा, ठीक है। इस चीज़ को समझने के लिए मैं आपको कुछ एग्जाम्पल की हेल्प से बताती हूँ कि किस तरीके से चेक किया जाता है कि कोई भी चीज़ prime ideal है या फिर नहीं, ठीक है। डेफिनेशन आई होप क्लियर हो गई होगी। तो ए बी आपको रिंग से लेना है और जब भी ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई होगी तो इसका इसका सेटिस्फाई होना ज़रूरी है। अगर ए बी ही पी में बिलोंग नहीं करता तो आगे ये हम चेक नहीं करेंगे, ठीक है। तो prime ideal के लिए जो प्रोडक्ट है वो prime ideal में जाएगा, और अगर उसे हम prime ideal कहने वाले हैं या वो होगा तो इन दोनों में से कोई भी एक पी में जाएगा। पहला एग्जाम्पल देखिए, इस एग्जाम्पल में जो जे है हमें पता करना है कि जो ये जे है वो prime ideal है या नहीं, ये हम फाइंड करेंगे, ठीक है, अभी हमें नहीं पता है। तो इस जे को किस तरीके से डिफाइन किया गया है, इस जे में ऐसे फंक्शंस हैं जो हम जो हमने लिए हैं कॉन्टिन्यूस ज़ीरो और वन से, ओके। एंड ये जो इसमें जिस टाइप के फंक्शंस हैं वन बाई थ्री पर वो ज़ीरो वैल्यू देते हैं। वापस से समझिए, ये जो हमने जे डिफाइन किया है, ये जो आइडियल है उसमें एफ टाइप के फंक्शंस हैं, सी ज़ीरो वन मतलब कॉन्टिन्यूस फंक्शंस हैं। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि सी यहाँ पर डिनोट करता है कि कॉन्टिन्यूस फंक्शंस यहाँ पर होंगे, और कॉन्टिन्यूस फंक्शन किस पर डिफाइंड होते हैं, continuous function is defined on interval zero to one, मतलब कि ये एक तरीके से डोमेन का काम कर रहा है। आप ऐसे बोल सकते हो कि ज़ीरो टू वन कोई फंक्शन है और ये किसी आर पे जाके इसका जो कोडोमेन है वो आर है, तो ये continuous function, f is here continuous function, ठीक है। तो फंक्शन हम लेंगे सी जीरो वन, मतलब continuous function which is defined on the interval zero to one. तो इसमें इस टाइप के सारे फंक्शन आ जाएंगे जो वन बाई थ्री पर कितनी वैल्यू देते हैं, zero. And we have to find this g is prime और नॉट। तो इसको फाइंड करने के लिए हम क्या कह रहे हैं कि देखो एफ और जी का प्रोडक्ट किसके बराबर होना चाहिए, एफ, एफ और जी का प्रोडक्ट मतलब किस वाली वैल्यू पर, वन बाई थ्री वैल्यू पर अगर ज़ीरो वैल्यू दे दे तो क्या ये पी में बिलोंग कर जाएगा। वापस से ध्यान से समझिए, हमने डेफिनेशन में क्या बोला था कि ए बी पी में बिलोंग कर जाए तो हम आगे कंडीशन देखेंगे इसके प्राइम होने के लिए। तो ए बी मतलब आपने कोई दो फंक्शंस एफ और जी आर से ले लिए तो उन दोनों का प्रोडक्ट, उन दोनों का प्रोडक्ट पी में बिलोंग करने के लिए, ठीक है, पी यहाँ पर जे है तो मैं जे मान लेती हूँ क्योंकि यहाँ पर जे डिफाइन कर रखा है, अगर जे नहीं हो तो आप यहाँ पर पी मानकर भी चल सकते हो, इसको पी बोल देते हैं यहाँ पर, फिर इसको भी पी बोल देंगे। तो ये प्रोडक्ट कब बिलोंग करेगा पी में, आप खुद सोचो, पी में तभी तो बिलोंग कर सकता है जब इसका फंक्शन जो है वन बाई थ्री में जीरो वैल्यू देगा, ऐसे फंक्शंस पी में चले जाएंगे। तो इसका प्रो-, इसके प्रोडक्ट को, इस कंपोजिशन को पी में जाने के लिए क्या ज़रूरी है कि ये वन बाई थ्री पर कैसी वैल्यू दे दे, ज़ीरो वैल्यू दे दे, ठीक है। तो फिर हम देखेंगे क्या एफ, क्या एफ पी में बिलोंग कर रहा है, या फिर अगर ये नहीं बिलोंग करता तो क्या जी बिलोंग कर रहा है पी में, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, पहले इन दो फंक्शंस को डिफाइन करते हैं। मान लीजिए मैंने ज़ीरो नहीं माना, ठीक है, मैं कोई भी फंक्शंस लेके चल सकती हूँ, हमारी कोशिश तो यही रहेगी कि हम ऐसे दो फंक्शंस ढूंढ कर लाएं जो पी में बिलोंग करते हों पर इसमें से किसी में भी बिलोंग ना करें, ठीक है। तो एक तरीके से काउंटर मैं बोलना चाह रही हूँ कि हम मानकर चलते हैं कि एफ जो फंक्शन हमने लिया है यहाँ से वो वन बाई थ्री पर कोई वैल्यू ए देता है, ज़ीरो नहीं देता, ठीक है। इसी तरीके से जी वैल्यू मैंने वन बाई थ्री पर मान ली कि हमें ज़ीरो नहीं देता, कोई वैल्यू बी दे देता है, ओके। अब इन दोनों का जो कंपोजिशन है वो ज़ीरो में ज़ीरो के इक्वल आ रहा है, इसका मीन्स कि एफ वन बाई थ्री पर और जी वन बाई थ्री पर क्या वैल्यू देगा, ज़ीरो वैल्यू देगा। ये मैं यहाँ से निकाल रही हूँ, ठीक है। अगर if, if it is so then F one by three मतलब एफ ऑफ वन बाई थ्री और जी वन बाई थ्री पे क्या वैल्यू देगा, ज़ीरो वैल्यू देगा। अब यहाँ पर अगर ये, ये हमारी वैल्यू दे रहा है ए, ये वैल्यू दे रहा है बी, ए बी किसके बराबर आ गया, ज़ीरो के। किसी भी दो नंबर का प्रोडक्ट ज़ीरो तभी हो सकता है जब या तो ए ज़ीरो के बराबर हो या तो ए ज़ीरो के बराबर हो और या तो बी ज़ीरो के बराबर हो। आपको ये चीज़ ध्यान देनी है, जो ये हम ए और बी लेकर चल रहे हैं ना, मैं ये नहीं कह रही कि वो ज़ीरो है या वो ज़ीरो के बराबर नहीं हो सकता। जस्ट हमने कोई भी वैल्यू ए मान ली है, कोई भी वैल्यू बी मान ली है, इस पर मैंने ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाया कि ये ज़ीरो के बराबर नहीं हो सकती। हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है, बट हमने कोई ऐसी ही रैंडम वैल्यू ए और बी मान रखा है। तो जो कंडीशन हम लेकर चले थे उस कंडीशन से हमें ये पता लग रहा है या तो ए ज़ीरो के बराबर होगा या तो बी ज़ीरो के बराबर होगा, ये कंपलसरी है। मतलब कि इन दोनों में से कोई एक ज़ीरो के बराबर होगा। अगर कोई एक ज़ीरो के बराबर हो रहा है दैट मीन्स कि वो फंक्शन फिर इसमें चला गया। अगर इसमें चला गया दैट मीन्स हम ये कह सकते हैं या तो एफ पी में चला गया या तो जी पी में चला गया। तो यही कंडीशन हमें प्रूव करनी थी फॉर प्राइम आइडियल्स, या तो ए जाए पी में या तो बी बिलोंग करे पी में, prime ideal में। अगर ऐसा होता है तो हम उसको बोलते हैं कि ये prime ideal है। तो जो अभी हमने एग्जाम्पल देखा उसकी हेल्प से हमें ये पता चल रहा है कि पी क्या है, एक prime ideal. इसी तरीके से अगर सिमिलर एग्जाम्पल्स आपको लेना है तो आप वन बाई थ्री की जगह पर आप वन बाई टू ले लो, आप टू बाई थ्री ले लो, ज़ीरो के इक्वल दिखा दो, या फिर कुछ कोई भी ऐसे फंक्शंस जो भी इसी टाइप के हैं, आप ये प्रूफ कर सकते हो कि अगर इस तरीके से फंक्शन डिफाइंड है तो वो prime ideal होगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल मैं आपको कोई ऐसा एग्जाम्पल देती हूँ जहाँ पर जो P है हमारा वो prime ideal नहीं है, तो डिफाइन करते हैं। मान लेते हैं कि जो P है ये कुछ इस तरीके से डिफाइन है, इसमें ऐसे फंक्शंस आएंगे जो कॉन्टिन्यूस हैं ज़ीरो टू वन। इस पर मैं एक अलग से वीडियो अपलोड कर दूंगी क्योंकि ये ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें हम बात करते हैं कॉन्टिन्यूस फंक्शंस की जो डिफाइंड है ज़ीरो टू वन इंटरवल पे, तो उसके आइडियल्स के बारे में, प्राइम आइडियल्स के बारे में, देन Maximal आइडियल्स के बारे में काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। विल डिस्कस इट और काफ़ी डिटेल में देखेंगे इसको, बट अभी prime ideal के टॉपिक को ख़त्म कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो फंक्शन डिफाइंड है वो कुछ इस तरीके से है कि आप अगर एफ फंक्शन लेते हो यहाँ से तो वन बाई थ्री पर वो ज़ीरो वैल्यू देगा, जैसे कि मैंने बताया आपको लास्ट एग्जाम्पल में, बट टू बाई थ्री पर भी वो ज़ीरो वैल्यू देगा। मतलब ये हमने कुछ इस तरीके से डिफाइन किया है, जब भी ये कंडीशन कोई भी फंक्शन फुलफिल करता है तो वो इसमें चला जाएगा, ठीक है, बेस्ड ऑन की मतलब F is from continuous function, मतलब एफ इज़ कॉन्टिन्यूस फंक्शन और वो ज़ीरो टू वन इंटरवल पे डिफाइंड है। तो ये जो हम लेके चल रहे हैं लास्ट वाले एग्जाम्पल में भी और इसमें भी आप ऐसे देख सकते हो, ये ज़ीरो टू वन पे डिफाइंड है, तो मान लो वन बाई थ्री वैल्यू हो गई, then two by three value हो गई, तो इस पर और इस पर हम कह रहे हैं कि फंक्शन की वैल्यू ज़ीरो आएगी। लास्ट वाले क्वेश्चन में हम सिर्फ इस पर ज़ीरो वैल्यू कह रहे थे। एक कंडीशन मैंने इसमें और जोड़ दी है टू बाई थ्री वाली। अगेन अब आप ऐसे सोचो कि उस डेफिनेशन में हमने क्या कहा था कि ए बी अगर पी में बिलोंग कर जाए, ऐसा होता है तब आगे हम ये देखते हैं कि क्या ए पी में बिलोंग कर रहा है या फिर बी पी में बिलोंग कर रहा है। तो ये तो हमें पहले फुलफिल करनी ही है कंडीशन। That means कि यहाँ से मैंने देखो लास्ट एग्जाम्पल में जब वन बाई थ्री था तो हमने ऐसे मान लिया था कि one by three is equals to zero. अब यहाँ पर एक और कंडीशन क्योंकि जुड़ गई है, that means कि f of g two by three is equals to zero, कि इस पर भी वो आप दो फंक्शन ले रहे हो तो वो वन बाई थ्री पर भी वैल्यू ज़ीरो देगा और टू बाई थ्री पर भी वैल्यू ज़ीरो देगा। इसको मैं थोड़ा सा और अगर हम इसको सॉल्व करें तो that means कि वन बाई थ्री पर और जी की वैल्यू वन बाई थ्री पर ज़ीरो दे, और इसी तरीके से अगर हम इसको और ओपन करें तो फंक्शन की वैल्यू टू बाई थ्री पर और फंक्शन की value two by three, g मतलब जी की वैल्यू टू बाई थ्री पर ज़ीरो आए, ठीक है। तो देखो इसका मतलब क्या है कि अगर मैं कोई भी दो फंक्शन मुझे डिफाइन करने ही है, ये जो एफ और जी मैं मानकर चल रही हूँ ये तो मुझे डिफाइन करने ही होंगे, तो क्यों ना हम एक ऐसा फंक्शन डिफाइन कर दें कि एफ जो है वो वन बाई थ्री पर तो ज़ीरो वैल्यू दे रहा है। ये जो फंक्शन हम एफ और जी डिफाइन करते हैं ना, ये ज़रूरी नहीं, ये ऐसे नहीं डिफाइन करते कि इन वाली कंडीशन को फुलफिल करे। अगर आप ऐसा ही फंक्शन डिफाइन कर देते हो जो इन कंडीशंस को सेटिस्फाई कर रहा है, फिर तो बात ही ख़त्म। फिर तो हम ये क्यों चेक कर रहे हैं कि या तो एफ बिलोंग करे या एफ बिलोंग करे पी से या जी बिलोंग करे पी से, ठीक है। ये कंडीशन तो फिर चेक करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी अगर हम ऐसा ही फंक्शन मान के पहले से ही चल रहे हैं, ठीक है। समझ रहे हो आपकी कैसे आपको ये अ, सोचना है कि कैसे फंक्शंस हमें डिफाइन करने हैं। आपके माइंड में ये नहीं रहना चाहिए कि फंक्शन हमारे इन वाली कंडीशन को फुलफिल करे। जब लेकर ही ये चल रहे हो तो चेक करने का कोई मतलब नहीं बनता। तो हमने कुछ ऐसे फंक्शन ऐसे डिफाइन किया है एफ को कि वन बाई थ्री पर तो वो ज़ीरो वैल्यू देता है, बट वो टू बाई थ्री पर टू बाई थ्री पर वो ज़ीरो वैल्यू नहीं देता। इसी तरीके से जी फंक्शन डिफाइन कर लो कुछ कि वन बाई थ्री पर वो ज़ीरो वैल्यू नहीं देता बट टू बाई थ्री पर दे देता है। तो ये आप देख सकते हो कि कुछ डिफरेंट कंडीशन ही हम मानकर चल रहे हैं। अब यहाँ पर आ जाते हैं। यहाँ पर अगर हम देखें पहली वाली जो पहला जो मैंने लिख रखा है कि इन दोनों का जो प्रोडक्ट है ये हमें ज़ीरो देता है। तो यहाँ पर अगर आप देखो कि ये जो है ये आपको ज़ीरो दे रहा है और यहाँ पर ये टू बाई थ्री किसी ज़ीरो के बराबर नहीं है, कोई आपको वैल्यू मिलेगी इस पर, ओके। सो इसमें अगर हम आएँ, ये मैंने टू बाई थ्री इसका बोल दिया, सॉरी जी बाई थ्री है ना, तो ये वाला, ये वाली कंडीशन की बात हो रही है। तो इस पे अगर हम देखें कि दोनों का प्रोडक्ट ज़ीरो के बराबर है, ओके ये चीज़, बट इस पे तो ज़ीरो दे रहा है, इस पे ज़ीरो नहीं दे रहा तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक पे अगर ज़ीरो बन रहा है तो आंसर तो ज़ीरो मिल जाएगा। इस कंडीशन के अकॉर्डिंगली या तो फिर एफ आपका पी से बिलोंग करना चाहिए या तो फिर जी आपका पी से बिलोंग करना चाहिए। अब आप खुद देख लो हमने एफ कैसे डिफाइन कर रखा है और जी कैसे डिफाइन कर रखा है। ना ही एफ पी में बिलोंग कर रहा है इस कंडीशन की वजह से, क्योंकि वो तो कहता है कि टू बाई थ्री पर भी ज़ीरो वैल्यू दे। जी की अगर बात करें तो वो भी पी से बिलोंग नहीं कर रहा क्योंकि ये इसने वन, ये वन बाई थ्री पर ज़ीरो वैल्यू नहीं दे रहा। तो पहली कंडीशन के अकॉर्डिंगली तो हम नहीं कह पा रहे हैं कि वो prime ideal है। दूसरा भी मैं आपको चेक करके बता देती हूँ। अगर हम इसको देखें तो आप देख सकते हो टू बाई थ्री पर ये ज़ीरो वैल्यू नहीं दे रहा बट ये वैल्यू दे रहा है, तो कंडीशन में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्रोडक्ट तो हमें ज़ीरो के बराबर मिल ही रहा है। बट अगर हम ये चेक करें कि इसमें से क्या एफ पी के बराबर है या फिर जी पी के बराबर है, तो दोनों ही पी के बराबर नहीं है, वही सेम रीज़न जो हमने इस पे अप्लाई किया था। तो कोई भी क्योंकि पी के बराबर नहीं है तो हम इस वाले केस में ये नहीं बोल पाएंगे कि पी जो है वो prime ideal है। So P is not a prime ideal of R. तो I hope आप लोगों को थोड़ा आइडिया लगा होगा कि किस तरीके से चेक किया जाता है। और अगर अब भी कोई कन्फ्यूजन है तो मैं एक और एग्जाम्पल लेती हूँ, वो डिफरेंट होगा, बिल्कुल इससे डिफरेंट होगा, और उससे आपको ये थोड़ा आइडिया लगेगा कि आपको चूज़ कैसे करनी है, फंक्शंस कैसे बनाने हैं। एज सच तो वैसे मैंने बताया कि कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, हम, अ, खुद भी कुछ किसी भी टाइप का फंक्शन चूज़ कर सकते हैं, बट इस तरीके से कंस्ट्रक्ट करिए सच that कि कंडीशन फुल, मतलब ये जो हम दिखाना चाह रहे हैं कि या तो ए बिलोंग करे पी में या तो बी बिलोंग करे पी में, ये कंडीशन फुलफिल ना हो, सो that कि आप ऐसा एक फंक्शन लेकर आ पा रहे हो जो इस कंडीशन को फुलफिल नहीं कर रहा और उस रीज़न की वजह से हम इसको prime ideal नहीं कह पा रहे। अब पी मान लीजिए कुछ ऐसे डिफाइन कर रहे हैं हम कि फंक्शन लिया जा रहा है कॉन्टिन्यूस फंक्शन ज़ीरो टू वन। अगर ये कंडीशन नहीं भी है ना, जो मैं यहाँ पर कंडीशन लिखती हूँ, जैसे कि मान लीजिए मैंने लिख दिया कि एफ एक्स की वैल्यू ज़ीरो है, जो मैं यहाँ कंडीशन लिख रही हूँ वो भी आपके लिए इनफ है। ये तो बस इतना ही बताता है कि फंक्शन जो है वो कॉन्टिन्यूस से है, ठीक है। तो ये कंडीशन भी इनफ है। अगर ये नहीं दिया हुआ है और कुछ ऐसे करके कोई फंक्शन डिफाइंड है तो भी आप सिमिलर वे से निकाल सकते हो। हम आप देख ही रहे हो कि हम मेनली इसी का यूज़ यहाँ पर कर रहे हैं। तो सारे ऐसे फंक्शंस, अ, जो ज़ीरो वैल्यू दें किस पे, for all x belongs to, जब भी एक्स जो है ऐसे ले लो कंडीशन, जब भी एक्स हमारा वन बाई थ्री से बड़ा होगा या फिर वन बाई थ्री ही होगा तब तब वो ज़ीरो वैल्यू देगा टिल टू बाई थ्री तक। मतलब अगर ये कुछ इस तरीके से डिफाइंड है ज़ीरो टू वन, तो वन बाई थ्री कुछ यहाँ पर आएगा, टू बाई थ्री यहाँ पर आएगा। मतलब इस वाले पोर्शन के लिए, ये जो पोर्शन है इस पर फंक्शन वैल्यू ज़ीरो देगा। जो जो फंक्शंस इस यहाँ से लेकर यहाँ तक के लिए ज़ीरो वैल्यू देते हैं ना, वो इसमें चले जाएंगे, ठीक है। तो कंडीशन हमारी क्या थी, हमारी कंडीशन ये होती है कि हम एफ और जी दो फंक्शंस लेकर चलते हैं।
और उन दोनों का प्रोडक्ट ये हम मानकर चल रहे हैं कि किसके बराबर आ जाए, ज़ीरो के बराबर आ जाए। तो यहाँ पर ये कंडीशन तो हम लेकर चल रहे हैं और लेटर वी विल सी कि एफ पी में बिलोंग करता है या फिर जी बिलोंग करता है या दोनों ही नहीं करते। तो ये कंडीशन किसके लिए फुलफिल होगी, मतलब जो कंडीशन हमें यहाँ दे रखी है हमें बस उसी से मतलब है। तो यहाँ पर हम कह रहे हैं कि जो ये कंपोजिशन है it will give zero for the values of x, so हाँ वन बाई थ्री से ज़्यादा और टू बाई थ्री से कम। ओके, अब हम कुछ एफ और जी आप ऐसे डिफाइन करिए कि हम ये चीज़ चेक कर सकें। तो मान लेते हैं कि पहले मैं आपको डिफाइन करके बताती हूँ कि हम क्या लेकर चल रहे हैं। मैं, मैंने एक एफ फंक्शन लिया और एफ एक्स जो है ये ज़ीरो वैल्यू देता है जब हमारा एक्स ज़ीरो से स्टार्ट करे और हाफ तक के लिए, ठीक है। अब क्योंकि मैंने यहाँ पर हाफ इंक्लूड नहीं किया है तो मैं नेक्स्ट में हाफ को इंक्लूड कर लेती हूँ और टिल वन तक चलेगा, क्योंकि ज़ीरो टू वन पे ही डिफाइन किया गया है मेरा कोडोमेन। और फंक्शन की वैल्यू होती है एक्स माइनस हाफ। आप और चेंज भी कर सकते हो, मतलब किसी और तरीके से भी फंक्शन को डिफाइन कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। तो इस पे ज़ीरो वैल्यू देगा, इस पे एक्स माइनस हाफ देगा। मतलब आप कुछ ऐसे सोच लो कि जैसे ये ज़ीरो, सॉरी ये था ज़ीरो और यहाँ तक वन मान लेते हैं, यहाँ पर ज़ीरो था, मैंने इस पर हाफ पे ब्रेक किया है तो वन बाई थ्री यहाँ पर होगा, टू बाई थ्री यहाँ पर होगा, आ, क्योंकि इसके लिए वो ज़ीरो बोल रहा था ना, तो ये तो आपका पी डिफाइंड था। मैंने कहीं हाफ पर इसको ब्रेक करके बनाया है। तो जब भी हमारी वैल्यू ज़ीरो से हाफ तक जा रही है, मतलब यहाँ से स्टार्ट है, मतलब इंक्लूडिंग ज़ीरो हाफ तक जा रही है, तो फंक्शन हमें ज़ीरो वैल्यू ही दे रहा है, बट हाफ पर उसकी वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है। तो जब आप हाफ भी पुट कर रहे हो इसमें तो half minus half zero value आ जाएगी, और आप वन पुट करके चेक कर रहे हो, जब आप वन पुट करोगे यहाँ पे तो वन माइनस हाफ आ जाएगा, दैट मीन्स कि हाफ आंसर आ रहा है। तो समथिंग कुछ वैल्यू इंक्रीज होगी किसी यहाँ पर हाफ तक जाएगी, ठीक है। इस तरीके से फंक्शन हमने डिफाइन कर रखा है। तो आप देख सकते हो एक कॉन्टिन्यूस फंक्शन हमने डिफाइन किया है ज़ीरो टू वन पर। आप देखो इसमें क्या रोल है, आप, आपको फंक्शन लेना है एफ एन जी, ठीक है। तो आप, उसने बोला कि फंक्शन कहाँ से लेना है, मतलब कैसे होने चाहिए, कॉन्टिन्यूस फंक्शन होने चाहिए। एक्चुअली ये जो कंडीशन है ये तो हमारे प्राइम आइडियल्स के लिए ज़रूरी है, ठीक है। तो अगर आप ये बोलोगे कि एफ जो है पी में बिलोंग करेगा या फिर ये जी फंक्शन जो है पी में बिलोंग करेगा, तो उसके लिए ये भी कंडीशन ज़रूरी होनी चाहिए इसके साथ साथ कि फंक्शन कॉन्टिन्यूस है। अगर फंक्शन ही कॉन्टिन्यूस नहीं है तो आप कंडीशन, ये जो f x is equals to zero वाली कंडीशन है वो ठीक हो भी जाती है और फंक्शन कॉन्टिन्यूस नहीं है तो कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि जो हमने डिफाइन किया है वो फंक्शन जो है कॉन्टिन्यूस है और डोमेन है हमारा ज़ीरो टू वन। एक फंक्शन तो मैंने डिफाइन कर दिया, दूसरा फंक्शन देखिए कैसे डिफाइन करेंगे, जी एक्स।
हमारी ही चॉइस है, बट मैं ऐसा नहीं कर रही कि जो भी मैंने ये पी मानकर चल रही हूँ उसी की सारी कंडीशन को वो फुलफिल कर रहा है, डिफरेंट तरीके से लेने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसको मान लीजिए तीन में ब्रेक कर देते हैं, ज़ीरो से स्टार्ट कर रहे हैं और हाफ तक, और आगे हाफ से लेकर ब्रेक कर देते हैं, इसको इंक्लूड कर लो हाफ को टू बाई थ्री तक, टू बाई थ्री से फिर एक्स की वैल्यू जाएगी और वन तक। ये ध्यान रखना है कि अगर आप टू बाई थ्री को यहाँ पे इंक्लूड कर दे रहे हो तो नेक्स्ट वाले में मत करो, इसमें कर दिया है तो इस मतलब अगर इसमें नहीं किया तो आप इंक्लूड कर सकते हो, मतलब प्रॉपर एक फंक्शन बनाना है हमें, ये नहीं कि आपने इधर भी इक्वल का साइन लगा दिया इधर भी वैल्यू आ रही है, वो फंक्शन ही फिर नहीं बनेगा। ओके, सो ये सपोज करो दे रहा है कोई वैल्यू एक्स माइनस हाफ, ये कोई वैल्यू दे रहा है ज़ीरो और ये दे रहा है x minus two by three, तो कॉन्टीन्यूस फंक्शन बनेगा ये एक बिल्कुल कुछ इस तरीके से। मान लो ज़ीरो टू वन लेना है मुझे, जस्ट अ सेकेंड, ये वैल्यूज़ हैं और ये कहीं ज़ीरो होगा, यहाँ पर कहीं वन होगा। मैंने तीन में ब्रेक किया है तो हाफ का sorry it will be one by two कुछ यहाँ पर आएगा, टू बाई थ्री कुछ यहाँ पर आएगा, और वन बाई थ्री मैं इसलिए लिख रही हूँ जस्ट जो पी की कंडीशन थी, ठीक है। तो पहला तो देखो हाफ से लेकर टू बाई थ्री तक, यहाँ तक तो वो ज़ीरो ही वैल्यू दे रहा है। यहाँ पर आप पुट करके देख सकते हो, जब टू बाई थ्री माइनस का टू बाई थ्री ज़ीरो ही देगा इस पर, वन पुट करके देख लो, ये हो जाएगा one minus two by three, that is three minus two by three, मतलब वन बाई थ्री वैल्यू आ जाएगी। कुछ ये इंक्रीज होके ऐसे जा रही है, ठीक है, फंक्शन की वैल्यू। और ऊपर चेक कर लो, जब आप ज़ीरो पुट करोगे तो माइनस हाफ समथिंग है, मतलब जब हमने ज़ीरो पुट किया है इसमें तो समथिंग कुछ माइनस हाफ जा रही है, एंड उसके बाद हाफ पुट करोगे तो हाफ माइनस हाफ वो कुछ ज़ीरो की तरफ जाएगी। तो फंक्शन में कॉन्टीन्यूटी है, बस इतना ही हमें ध्यान देना है। फंक्शन आप कैसे भी डिफाइन कर सकते हो। तो ये दोनों मेरे फंक्शंस हो गए एफ एंड जी। अब यहाँ पर हमने ये कहा था कि जब जब ये इंटरवल में लेंगे तो फंक्शन हमारा ज़ीरो आना चाहिए, क्योंकि कंपोजिशन हमारी एफ और जी कहाँ से बिलोंग कर रही है, पी से। तो अगर ये कंपोजिशन पी से बिलोंग कर रही है दैट मीन्स ये कंपोजिशन ज़ीरो वैल्यू देगी हर इस वैल्यू के लिए, क्योंकि यही डिफाइन कर रखा है हमने। अगर ऐसा है तो अगर हम इसको ये बोलें कि पी, पी जो है, देखिए मैं इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर देती हूँ। और अगर ऐसा है कि एफ और जी ये हमें दे रहा है ज़ीरो वैल्यू, because F और जी कहाँ से बिलोंग कर रहा है, पी से। एक्स की वैल्यू जब भी वन बाई थ्री और टू बाई थ्री के बीच में होगी तो हमें ये वैल्यू देगा। तो देखिए हम ये हम ये बोल रहे हैं कि या तो फिर एफ पी में बिलोंग करेगा अगर पी prime ideal है, और ये नहीं करता तो जी ये और की कंडीशन है, और तो या तो फिर जी बिलोंग करेगा पी में। तो अगर ये पी में एफ जो है पी में बिलोंग कर रहा है, इसका मतलब क्या हो गया कि f x is equals to zero हो गया जब जब एक्स की वैल्यू वन बाई थ्री और टू बाई थ्री से कम है। और इसका मतलब क्या हुआ कि जी एक्स की वैल्यू भी ज़ीरो होगी जब जब एक्स की वैल्यू वन बाई थ्री और टू बाई थ्री से कम है, इसको is equals to, ठीक है। चलो चेक कर लेते हैं। अ, इस पे ज़ीरो वैल्यू देना चाहिए ना, तो एफ फंक्शन मैंने यहाँ पे डिफाइन किया था, तो एफ फंक्शन ये कहता है कि यहाँ से लेकर यहाँ तक ज़ीरो वैल्यू देना चाहिए, बट जो मैंने फंक्शन माना है उसके अकॉर्डिंगली ये पार्ट तो ठीक है, ये तो ज़ीरो दे रहा है, बट ये पार्ट तो नहीं दे रहा। That means कि एफ तो बिलोंग नहीं कर रहा पी में। अब हम जी के लिए चेक कर लेते हैं। ये कहता है कि अगर जी पी में बिलोंग करेगा तो ये कंडीशन सेटिस्फाई करनी चाहिए। जी पर आते हैं, जी कुछ इस तरीके से हमने डिफाइन किया था, तो जी के लिए वन बाई थ्री से स्टार्ट होगा और यहाँ तक ज़ीरो वैल्यू देना चाहिए। पर इसके अकॉर्डिंगली ये तो हमारा फंक्शन कुछ माइनस हाफ चला गया था जब मैंने ज़ीरो पुट किया था, और ये ऐसे आ रहा है। इतने पार्ट के लिए, ये जो पार्ट है उसके लिए तो देखो ये इतने पार्ट के लिए तो ठीक है, बट इस वाले पार्ट के लिए भी हमें ज़ीरो चाहिए था, जो कि फंक्शन ज़ीरो वैल्यू नहीं दे रहा, तो ये भी आपका बिलोंग नहीं कर रहा। क्योंकि दोनों बिलोंग नहीं कर रहे तो हम ये कहेंगे कि जो P है, P is not a prime, not a prime ideal. I hope आप लोगों को अब क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से चेक किया जाता है। अगर आप ऐसे फंक्शंस नहीं ले रहे ना तो आप कैस किसी भी तरीके से फंक्शन को डिफाइन कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये जो हाफ दे रहा है वैल्यू, कोई और वैल्यू दे देगा, ऐसे दे देगा, मतलब कि इस पार्ट को नहीं सेटिस्फाई करवाना, तो कोई भी फंक्शन की वैल्यू आ सकती है इधर से जाके, बस कॉन्टीन्यूटी पर ध्यान देना है। सेम इसी तरीके से जो हमने जी फंक्शन डिफाइन किया, ज़रूरी नहीं है इसका या नीचे से ही ऊपर जाए, ऊपर से भी इस तरीके से आ सकता है, कॉन्टीन्यूटी ही बस हमें चाहिए। तो आप इस तरीके से कोई भी फंक्शन को डिफाइन कर सकते हो। जब भी आप ऐसा कोई भी फंक्शन डिफाइन करोगे, अगर देखिए आप एफ और जी को कुछ ऐसा ही फंक्शन डिफाइन कर दे रहे हो जो ऑलरेडी इस कंडीशन को फुलफिल कर रहा है, तो हम हर, हर केस की बात करते हैं। डेफिनेशन क्या कहती है, डेफिनेशन पे चलते हैं। डेफिनेशन ये कहती है वेनेवर, वेनेवर मतलब जब भी ऐसा हो तब तब ये कंडीशन तो फुलफिल होनी ही चाहिए। इसलिए हमारी कोशिश ये होती है कि अगर ये कंडी हम ऐसे फंक्शंस पहले से ही लेके दिखा दें, मतलब एक काउंटर दिखा दें कि ऐसा हो रहा है पर ये बिलोंग नहीं कर रहा, इसलिए हम कह रहे हैं कि वो prime ideal नहीं है, ठीक है। तो आपको ये दिखाने की बजाय कि हाँ ये prime ideal है, मतलब जब भी शो नहीं प्रूफ करना होता है तो प्रूफ में हम, हमें तो पता करना है, तो हम तो रैंडमली कोई भी ऐसा फंक्शन लेकर चलेंगे और ये चीज़ को दिखा देंगे। So I hope prime ideal का टॉपिक क्लियर हो गया होगा आप लोगों को। इनकेस कोई भी डाउट है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हो। Thank you.